पेट पे लात मारना ठीक नहीं है, इसको बिल्कुल बंद करना चाहिए। आने वाला दिन में क्या अपनी देश के अंदर एक फौज में जाके कोई सही टूटी भी नहीं करेगा, ऐसे मुसीबत आ जाएगा, उस दिन अपना देश को संभालना मुश्किल हो जाएगा।
परिवार तो उसको भी चलाना है, परिवार उसको भी चलाना है, उस असमानता के बारे में समझाना चाह रहे थे हम।
वो भी ये दो ही रोटी खाएगा, ये भी दो ही रोटी खाएगा, उसको क्यों इतना पैसा दे रहा है?
एक सौ बयालीस साल भी होगा तब तक भी हम नहीं छोड़ेंगे। अब हमारी मांग पूरा लेके हिंदुस्तान के अंदर ऐसे सिस्टम नहीं होना चाहिए।
कौन सी डेमोक्रेसी है ये? ये सबको बराबर होना चाहिए ना। तो भी मेरा भाई आएगा, मेरा भाई नहीं तो मेरा बेटा यहाँ पे आके बैठेगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ और मैं हूं आपके साथ ब्यूटी गिरी। दिल्ली के JANTAR MANTAR पर लगातार कई दिनों से पूर्व सैनिकों का धरना चल रहा है और आज एक सौ बयालीसवां दिन है, मात्र आठ दिन बचे हैं ये दिन डेढ़ सौ होने में, लेकिन इनका संघर्ष अभी भी जारी है। लगातार ये प्रदर्शन कर रहे हैं और तमाम देश भर से लोग यहाँ पर आ रहे हैं। कहाँ से आए आप बताएंगे?
हम चेन्नई तमिलनाडु से आ रहे हैं मैडम।
चेन्नई से, तमिलनाडु से आए हुए हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं। क्या मांग है आपकी, क्या कुछ कहें?
हमारा मांग है, हमारा जवान का जो कुछ मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा है, इसलिए क्या हमारा पुराना एक सर्विस मैन है वो सब ये एक सौ बयालीस दिन है, उससे पहले छः साल सात साल आठ साल से लड़ रहे हैं, वो सब उनको पूरा हक मिलना चाहिए, वो हक के लिए आ रखे हैं। ठीक है मैडम, वो हक तो यही है। तो एक छोटी सी एग्जाम्पल है, एक छोटी सी उदाहरण देता हूँ। एक फौज के अंदर लड़ाई में एक जवान और एक ऑफिसर दोनों के बीच में कुछ, अ, घायल हो जाते हैं, दोनों में एक तो एक जवान का और ऑफिसर का दोनों को तो मांस का ही बना हुआ आता है, कहीं ऐसे तो नहीं है जवान का मांस का बना हुआ है, लो-, ऑफिसर का एक लोहा, अ, लोहा का चीज का बना हुआ होगा, ऐसे तो नहीं है। लेकिन क्या दोनों एक ही है, एक किस्म का ये आदमी है, भगवान, अ, अ, जमीन में पैदा किया तभी एक किस्म का आदमी को पैदा किया, ठीक है। लेकिन क्या इसमें किसी कोई बंदा कोई मिलिटेंट से कोई एनिमी से कोई नुकसान हो जाता है, वो घायल हो जाता है, वो बंदा उसको क्या एक जवान का मतलब दस हजार रुपये है, एक ऑफिसर का दो लाख रुपये है, ये हिसाब तो बिल्कुल खराब लग रहा है, ये बिल्कुल कट होना चाहिए। कम से कम एक तो ऑफिसर है, ऑफिसर को दस हजार रुपये दे रहे तो कम से कम जवान का नौ हजार दे दो, इतना फर्क होना चाहिए। ये नहीं बिल्कुल, अ, जमीन और आसमान का फर्क है, इतना फर्क नहीं होना चाहिए। एक की एग्जाम्पल है, एक बर्तन पे चावल बनाते हैं, उसी चावल में एक ही चावल को हम टेस्ट चेक करते हैं, उसी हिसाब से एक ही एग्जाम्पल है, इसको पूरा नहीं कर पा रहे तो आप लोगों को हम बोल के कोई फायदा नहीं है, ठीक है। इसलिए ये मांग है, ये हमारा एक सर्विस मैन है, जो कुछ कुछ मांग लेके यहाँ बैठे हुए हैं वो सब, अ, झूठ नहीं बोल रहे हैं, सही कह रहे हैं, बिल्कुल सच्चाई है, बिल्कुल अपना लड़ाई देश का जवान है, देश का रक्षक है, ठीक है, वो अपना मांग अपना मांग को लेने आए हैं तो उनका करवाना अपना सरकार का फर्ज है। सरकार ये पूरा करेगा। ये एक सौ बयालीस दिन तो कम है, एक सौ बयालीस साल भी होगा तब तक भी हम नहीं छोड़ेंगे। अब हमारी मांग पूरा लेके ही छोड़ेंगे मैडम।
लेकिन ये तो आप जो कह रहे हैं कि बड़े अधिकारी जो हैं वो उन्हें ज़्यादा पेंशन और तनख्वाह मिलती है, लेकिन हमें ये तो हर सेक्टर का मसला है, हर जगह यही है। एम्प्लॉय कितना भी मेहनत करे उसे कम सैलरी दी जाती है, लेकिन जो बड़े अधिकारी हैं वो बैठे रहते हैं, एसी में बैठते हैं, उन्हें उनकी सैलरी ज़्यादा है। तो आप इससे अलग कैसे हैं? वो तो हर सेक्टर के मसले हैं।
मेरे हिसाब से तो ऑफिसर का सैलरी कितना भी हो जाए उसे मेरा कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन एक जवान का, एक O R N C O का, एक जे सी ओ का जो कुछ मिलना चाहिए वो ही दे दो, ठीक है। मेरी तरफ से ऑफिसर का कितना भी दे दो, वो खुश रहे, हम भी खुश है, ठीक है। लेकिन हमें भी जो कुछ मिलना चाहिए वो दे देना चाहिए। इसमें पीछे ऑफिसर्स जवान को मिलने वाला चीज़ को उठा के ले जाने के चक्कर में तो एक बजट होता है, उस बजट में ज़्यादा एक कम स्ट्रेंथ वाले ऑफिसर बजट पे ज़्यादा अमाउंट लेना और ज़्यादा स्ट्रेंथ होने वाला एक ऑफिसर है, एक जवान है, वो आ रहा है एन सी ओ, ठीक है, उनको बजट पे कम पैसे देना ये बिल्कुल गलत है। ये अपना हिंदुस्तान के अंदर ऐसे सिस्टम नहीं होना चाहिए, ये सिस्टम बिल्कुल तोड़ फोड़ होना चाहिए। नहीं होगा तो हमारा एक्स सर्विसमैन पार्टी है, हम नहीं छोड़ेंगे। ये हालत होगा तो कल का आने वाला दिन में क्या अपनी देश के अंदर एक फौज में जाके कोई सही टूटी भी नहीं करेगा, ऐसे मुसीबत आ जाएगा, उस दिन अपना देश को संभालना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए कह रहा हूँ फौजी का पेट पे लात मारना ठीक नहीं है, इसको बिल्कुल बंद करना चाहिए। बिल्कुल उनका हक जो हक मिलना चाहिए वो देना ही होगा, लेते रहेंगे, लेके ही छोड़ेंगे बस। मैम
बेशक ये शर्मनाक बात है कि एक फौजी जो देश के रक्षा करते हैं, हमारी सुरक्षा देते हैं, हमें सुरक्षा देते हैं, उन्हें अगर धरना देना पड़ जाए तो शर्म की बात तो है, उनके हक की बात तो रखनी ज़रूरी है। सर क्या कुछ कहेंगे आप?
नहीं, अभी मोदी सरकार का अभी इस साल ही बचा हुआ, मोदी साहब ने इसको ये इसका पीरियड ख़त्म होने से पहले हम इसको देगा तो मैं बहुत सबको धन्यवाद करूंगा। अभी दस साल मोदी साहब का सरकार चल रहा है, मुझे ये करेगा करके हमारा उम्मीद है, लेकिन मोदी साहब को ये मालूम नहीं है क्या हो रहा है करके। अभी उसको अटेंशन करने के लिए हम लोग आके इधर बैठा हुआ है। ज़मीन आसमान का फ़र्क है, सिर्फ आर्मी में चल रही है, बाकी कोई आपने बोला था हर ऑफिस हर जगह में ऑफिसर और एम्प्लॉय का ज़्यादा डिफरेंट है, इतना डिफरेंट कहीं दुनिया में कहीं भी नहीं रहता है जो फौज में है।
इसलिए हम लोग आके इधर धरना में बैठा हुआ है। इसमें दस बारह दस बारह पॉइंट ऑलरेडी हम लोग दिया हुआ है, जो वीडियोस का पेंशन का बारे में। जो एक सोल्जर है वो मरने के बाद उसका बीवी के सात हज़ार पेंशन मिल रहा है, वही ऑफिसर उसका अस्सी हज़ार मिल रहा है। इतना फ़र्क है। वो भी ये दो ही रोटी खाएगा, ये भी दो ही रोटी खाएगा, उसको क्यों इतना पैसा दे रहा है? और उसका हाथ में कलम और कागज़ है जो ऑफिसर्स का है, वो जो भी लिख देता है वो बोल रहा है अभी ऑफिसर जवान रिटायर होने के बाद वो बीस साल पच्चीस साल उसका सर्विस करके रिटायर होने के बाद वो ये कार ले सकता है, वो भी छोटा सा कार, उसमें हाथ पैर भी नहीं जाएगा, ऐसा वाला कार।
हम्म।
वो लोग बड़ा बड़ा कार लेके घूम सकते हैं।
हम्म।
ये कौन सी डेमोक्रेसी है? ये ये सबको बराबर होना चाहिए ना। पेट तो सबका एक ही है, वो रोटी दो रोटी खाएंगे तो हम भी दो रोटी खाएंगे। जो लड़ने वाला जवान है ninety seven percentage of Indian army soldiers, three percentage officers. इसको जो मिल रहा है, जो, जो गोली खाना, जो गोली चलाने वाला है, गोली खाने वाला है, हाथ पैर देने वाला है, गांग देने वाला है, जान देने वाला, सब सोल्जर्स है सबसे ज़्यादा। जो गैलेंट अवार्ड्स वो वो ज़्यादा लेने वाला officers ninety nine percentage award holder है, वन परसेंटेज अवार्ड सो ओवर्स के दर है, जैसे ओवर्स के दर है। और जो ज़्यादा काम करने वाला नाइन्टी सेवन परसेंटेज जैसे ओवर्स है, थ्री परसेंटेज ऑफिसर्स है। उसको उसी के हिसाब से उसी का रेशियो में देना चाहिए ना।
हम्म, हम्म।
ये इसको पूरा सरकार का नॉलेज में लेके आने के लिए हम लोग आके यहाँ पे धरना पे बैठा हुआ है। अभी पाँच महीना होने वाला है, पाँच साल नहीं पचास साल भी होने होने तक भी हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे। आज मैं नहीं तो भी मेरा भाई आएगा, मेरा भाई नहीं तो मेरा बेटा यहाँ पे आके बैठेगा। इसको पूरा होने तक हम लोग JANTAR MANTAR नहीं छोड़ेंगे।
एक सवाल है सर, MODI जी प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री जाते हैं सरहद पर, जवानों के साथ फोटो खिंचवाते हैं, चाय पीते हैं, वर्दी पहनकर सारा अ, फोटो खिंचवाते हैं, लेकिन उनकी प्रॉब्लम क्यों नहीं सुनते?
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, उसको अभी सुन रहे हैं ना, अभी वो सुन रहे हैं। अभी चार पाँच महीने से MODI साहब ने सुन रहा है इसको, इसको उसको जांच करने में भी उसको तो टाइम लगेगा ना। ये कहाँ से हुआ, कैसा शुरू हुआ।
अगर वो सुन रहे तो आप धरने पे क्यों बैठे हैं?
ये लोग बंदा मेरा मेरा साथ का बंदा आके बैठा हुआ, वो सही उसका इलाज पूछ रहे हैं क्या, या अभी जांच चल रहा है उसका, उसके लिए वो सर्च कर रहे हैं कहाँ कहाँ ये अभी करप्शन शुरू हुआ, वो सर्च कर रहा है।
हम्म। जी।
मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आने वाला जनवरी से पहले MODI साहब ने इसको इलाज करके ही ये इसको सीट छोड़ के जाएगा। उसको फिर हम ला के उधर बैठा देंगे, उसी सीट में बैठा देंगे, पूरा कंधा पे लेके बैठा देंगे,
हम्म। MODI को वापस लाके बिठा देंगे।
हंड्रेड परसेंट बैठाएंगे। हमारा बात अगर सुन लिया तो सुनेगा, क्यों नहीं सुनेगा?
आप कह रहे हैं कि सुन भी रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर सुन लिया तो।
हाँ नहीं सुन लेगा, सुन रहा है, सुन रहा है, अभी सर्च सर्च कर रहा है।
अभी हमारा कार्रवाई पूरा करवाएंगे, हमारा मांग है पूरा करवाएंगे, तब क्या हम MODI साहब का पक्का साथ देंगे।
कार में पूरा भी हमारा कार में।
ठीक है मैडम, मा- हमारा अ, मांग पूरा होगा तो हमारा मकसद है, हमारा ये कि वादा वादा के साथ कह रहे हैं, अ, पूरा MODI साहब का पक्का पूरा वोट दिलवाएंगे।
मांग पूरी हुई तो।
और पूरा हमारा मद्रास में भी आज तक MODI साहब का नाम ही नहीं है, मद्रास में भी MODI साहब का बल्ले बल्ले करवाएंगे।
हाँ हाँ।
तो साफ तौर पर सैनिकों का कहना है कि अगर मोदी सरकार ने साथ दिया तो मोदी सरकार की बल्ले बल्ले करवाएंगे। जी, आप कुछ कह रहे थे?
हाँ, थोड़ा सा मैं इन पॉइंटों को थोड़ा सा क्लियर कर दूं। हो सकता है हमारे साथी भाई में थोड़ा सा भाषा का भी प्रॉब्लम हो, अपना अपना विचार है।
जी। हाँ। जी।
जैसे आप बार बार पूछ रहे थे, ऑफिसर्स का हर कैटेगरी में होता है, वो पे एंड अलाउंसेज में अलग होता है।
हम्म। हम्म।
जब बाकी कुछ बजट में से बंटवारा होता है, इतना बड़ा रेशो में फ़र्क नहीं होता।
हम्म, हम्म।
जैसे हमारे भाई कहना चाह रहे थे, हमारे जो विधवाएं हैं, तो अगर हम तिहत्तर से छियासी से जैसे हम निकाल के लाए हैं, वो हमारे पास पूरा चार्ट है, वो उनका रेशो में कम बढ़ा है।
हाँ।
पैंतीस सौ था हमारे जे सी ओ आर की विधवाओं का, फिर साढ़े आठ हज़ार हुआ सेवन्थ पे में, अभी उसको दस बारह हज़ार किया है। जबकि ऑफिसर्स की वाइफ का अस्सी हज़ार जो बताना चाह रहे थे, क्योंकि परिवार तो उसको भी चलाना है, परिवार उसको भी चलाना है।
हम्म।
उस असमानता के बारे में समझाना चाह रहे थे हम, उस असमानता के बारे में कहना चाह रहे हैं। कई जगह, बहुत जगह असमानता है, पेड अलाउंसेज में नहीं है। आप लोगों को जो कन्फ्यूजन है, पेड अलाउंसेज वो जो कमीशन लेके आते हैं, उनका पेड अलाउंसेज जो सरकार ने सिस्टम बनाया है उसके ऊपर नहीं है। जैसे अभी वन रैंक वन पेंशन के लिए कुछ पैसा देना था, पुराने लोगों को देना था, पुराने और नए का, पुराने कमीशन में जो आते थे, थर्ड पे कमीशन, फोर्थ पे, फिफ्थ पे, जो सेवन्थ में आते थे उनमें ज़्यादा फर्क रहता था और महंगाई बढ़ती रहती थी। तो उनको कुछ करने के लिए, और वो उनको तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल से पहले पहले जो रिटायर आते हैं उनके ऊपर जिम्मेवारियां बहुत थी, उसके लिए गवर्नमेंट ने ऐसा किया था, जबकि पचास साल और साठ साल वाले के लिए नहीं था।
जी। हम्म।
ये कोठारी कमेटी की एक महाराष्ट्र के कोठारी कमेटी बैठाई थी, महाराष्ट्र के अपने ये क्या बोलते हैं गवर्नर होते थे, उनके उसमें उन्होंने क्लियर लिखा था। ऐसा होने से तो हमारे अर्धसैनिक बल वालों को भी वन रैंक वन पेंशन मिलना था, ऑफिसर्स को भी, लेकिन उसमें बिल्कुल नहीं था।
हम्म, हम्म।
वो नहीं होने वाले को जिसको जीरो था वो उस अमाउंट का 97% ले गए, जबकि उनकी स्ट्रेंथ तीन परसेंट है।
तो जैसा कि आप, आप साफ तौर पर आप सुन सकते हैं कि कैसे बराबरी का मामला है।
दूसरा, हाँ, हाँ, ये समझाने का
ऑफिसर्स जो हैं तीन परसेंट जो ऑफिसर्स हैं उनकी सैलरी बहुत ज़्यादा है, उनकी पेंशन ज़्यादा है, सारी चीज़ें, अ, अ, उनके पेंशन ज़्यादा हैं।
सैलरी सेपरेट थिंग है।
जब वो रिटायर्ड होते हैं तो उनकी, अ, बीवी को, पत्नियों को ज़्यादा या कार लेने की हैसियत उनकी ज़्यादा होती है। लेकिन वही जो अधिकारी जो, अ, निचले तबके के जो, अ, उम, आर्मी ऑफिसर्स हैं उनकी जो है, अ, पेंशन कम है, और वो जबकि खतरा दोनों को सेम है, तो कुल मामला बराबरी को लेकर है। ऐसे ही तमाम, अ, खबरों के लिए देखते रहिए JANHIT AWAZ. कैमरामैन आशीष के साथ ब्यूटी गिरी।